Hey guys welcome back to a new video. इस वीडियो में हम लोग Realme and Oppo device के नए सिस्टम लॉन्चर्स के बारे में बात करेंगे और आपको ये जो सिस्टम लॉन्चर देखने को मिलता है Android 12 का देखने को मिलेगा, साथ में जो उसका वर्जन देखने को मिलेगा वो अल्फा वर्जन देखने को मिलेगा, यानी कि पहला ही बिल्ड आपको ये देखने को मिलता है Android 12 का। सो इस वीडियो में पूरी बात करेंगे कैसे आपको इंस्टॉल करना है, कहाँ पर इसका मैनुअल लिंक देखने को मिलेगा, कौन कौन से फीचर्स ऐड हुए हैं। सो आप लोग इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना, आपके जो भी डाउट्स हैं कंप्लीट हो जाएंगे। सो वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी। अगर आपको फ्यूचर में इस टाइप की वीडियोस और चाहिए तो नीचे आपको लाल कलर का बटन मिलेगा, सब्सक्राइब कर लेना। इसी के साथ बेल आइकन को आप लोग ऑल पे प्रेस कर सकते हो। सो चलिए without wasting any more time let's get started. अब दोस्तों सबसे पहले बात कर लें इस सिस्टम लॉन्चर्स का अपडेट के बारे में, आपको कहां पर इसका मैनुअल लिंक देखने को मिलेगा। सो नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने Realme system app updater Telegram group का लिंक दिया होगा, इस ग्रुप को जाकर के आप लोगों ने ज्वाइन कर लेना है। ये Realme and Oppo device की जितनी भी सिस्टम एप्लीकेशंस के अपडेट्स आते हैं ऑफिशियली, वो आपको सबसे पहले इसी ग्रुप में देखने को मिल जाएगा। सो वीडियो को अपलोड करने के बाद मैं इस सिस्टम लॉन्चर्स के अपडेट को इसी ग्रुप में शेयर कर दूंगा, आप लोगों ने जाकर के इस ग्रुप को ज्वाइन कर लेना है। यहां पर ही आपको जो सिस्टम लॉन्चर्स का अपडेट है वो देखने को मिलेगा। अब दोस्तों बात करें सिस्टम लॉन्चर्स की, तो ये रही एपीके। आपको इंस्टॉल करने के लिए सिंपली एपीके के ऊपर क्लिक करना है। नीचे आपको इंस्टॉल का ऑप्शन आएगा, आपको सिंपली इंस्टॉल के ऊपर क्लिक करना है और जैसे आप लोग क्लिक करोगे थोड़े टाइम बाद ये आपके डिवाइस में इंस्टॉल हो जाएगी। आपको सिंपली से करना क्या है, इंस्टॉल होने के बाद डन के ऊपर क्लिक कीजिए और बैक आइए। आपकी जो होम स्क्रीन है वो रिफ्रेश होगी और इसके बाद आपके डिवाइस में अप्लाई हो जाएगा। अगर आप लोग चले ऐप मैनेजमेंट में, यहाँ पर देखें डिफॉल्ट ऐप में, तो आपको होम के अंदर दो ऐप देखने को मिलती है, सिस्टम लॉन्चर्स जो कि नया Android 12 का है और एक सिस्टम लॉन्चर जो कि आपको Realme UI का देखने को मिलता है। और जो नया आपको देखने को मिलेगा MIUI 13 का है, जो कि MIUI 13 का फर्स्ट बिल्ड आपको चाइना में देखने को मिल गया है, वहां से एक्सट्रैक्ट करके निकाला गया है। अब बात करें फीचर्स की, तो मैंने इस लॉन्चर्स को पूरा टेस्ट किया दो तीन दिनों तक, मुझे फीचर्स तो कोई देखने को नहीं मिला, लेकिन यहां पर जो एनिमेशन आपको ऐप ओपनिंग और क्लोजिंग में देखने को मिलते थे काफी स्मूथ हो गए और काफी परफेक्टली तरीके से वर्क कर रहे हैं। एक अच्छा सा नया एनिमेशन आपको हर एक ऐप के अंदर देखने को मिलेगा। सो हर एक ऐप के साथ आपको एक अलग एनिमेशन देखने को मिलेगा, चाहे आप लोग गूगल डायलर ओपन करें, कैमरा एप्लीकेशन ओपन करें, गैलरी एप्लीकेशन ओपन करें, थीम स्टोर ओपन करें, कोई भी सिस्टम एप्लीकेशन या थर्ड पार्टी एप्लीकेशन आप लोग ओपन करोगे तो आपको एक अलग सा एनिमेशन जो है वो देखने को मिलेगा। और ये Realme and Oppo के हर एक डिवाइस में वर्क कर रहा है। मैंने इसको Realme 5 Pro, Realme 3 Pro, Realme C3, Realme 6, Realme 7 and Realme 8 में ट्राई किया, काफी परफेक्टली तरीके से इंस्टॉल हो गया और कोई भी दिक्कत, मुझे कोई भी लैग इशू इसमें देखने को नहीं मिला। और प्राइवेसी के रिगार्डिंग आपको यहां पर कोई भी दिक्कत होने वाली नहीं है। सो फाइनली दोस्तों इतना इस वीडियो में। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना। मैं मिलूंगा आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।